Hello friends, krishna ki rasoi में आज आपका स्वागत है। आज हम बना रहे हैं suji से मिल्क केक। बिना milk powder के, बिना मावे के हम केवल suji से मिल्क केक बनाएंगे, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्टी। देखिए, ये मैंने एक गैस पे रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में 200 ग्राम देसी घी ऐड किया है। घी को अच्छे से गर्म होने के बाद में इसमें मैंने एक कटोरी suji ऐड की है और suji को हमें घी में अच्छे से भूनना है बिना कलर चेंज किए। और गैस की फ्लेम हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे रख के और बिल्कुल हमें बिना कलर चेंज किए suji को अच्छे से भूनना है। अगर आप इस तरह से मिल्क केक बनाएंगे तो बिल्कुल मार्केट जैसा मिल्क केक बनेगा और बिल्कुल अलग और नए तरीके से बनाएंगे suji ka milk cake. इसीलिए आप बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिए। बिना milk powder के, बिना मावा के आज हम suji ka milk cake बनाएंगे। suji को हमें तब तक भूनना है जब तक suji से घी अलग ना हो जाए। और ध्यान रहे, बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें suji को अच्छे से भूनना है। कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं होना चाहिए suji का। देखिए, धीरे धीरे suji से घी अलग होने लगा है। suji हमारी अच्छे से भूनने लगी है। देखिए, हो रहा है ना suji से घी अलग। इसी तरह हमें suji को बिल्कुल स्लो फ्लेम पे अच्छे से भून लेना है। आज हम केवल suji से ही मिल्क केक बनाएंगे, बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्टी और दानेदार मिल्क केक घर में suji से बना के तैयार किए करेंगे। इसलिए आप बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, suji को अच्छे से भूनने के बाद में इसमें मैंने दो चम्मच दूध की मलाई ऐड की है, क्योंकि हम milk powder मावा कुछ यूज नहीं कर रहे, इसलिए मैंने दो चम्मच दूध की मलाई ऐड की है। और इसे अच्छे से मिक्स करके फिर इसे एक मिनट पे, एक मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे हमें तब तक पकाना है जब तक suji से वापस घी अलग ना हो जाए। तब तक फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। देखिए, जैसे जैसे हम धीरे धीरे पका रहे हैं suji से घी फिर से अलग होने लग गया है। इसी तरह suji को हमें सेकना है और कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, वरना मिल्क केक का कलर चेंज हो जाएगा। देखिए, suji हमारी अच्छे से भुन गई है, इसको साइड में रख देते हैं। और दूसरी तरफ गैस पे रखा है एक पैन, और पैन में एक कटोरी मैंने चीनी ऐड की है। जितनी हमने चीनी ऐड की है उसका हाफ पानी ऐड करना है, आधा कटोरी। अब हम मिल्क केक के लिए चाशनी बना रहे हैं, इसलिए जितनी आपने चीनी ली है उसका हाफ पानी लेना है। और एक तार दो तार की चाशनी नहीं बनानी, हमें नॉर्मल जब चिपचिपी सी चाशनी बन जाए उसी तक हम चाशनी बनानी है। देखिए, चीनी को अच्छे से मेल्ट कर लेना है।
इसी तरह चलाते हुए आज हम बहुत ही आसान और अलग तरीके से milk cake बनाएंगे, बिल्कुल मार्केट जैसा। देखिए चीनी अच्छे से मेल्ट हो गई है। हमें एक दो तार की चाशनी नहीं बनानी। अब इसमें मैंने तीन से चार इलायची को पीस के डाला है। इस इलायची से milk cake का फ्लेवर बहुत ही अच्छा होता है। देखिए इसी तरह चाशनी को चलाते हुए हमें दो से तीन मिनट के लिए पका लेना है। लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाते हुए चाशनी बनाएंगे तो और भी अच्छी बनेगी। देखिए इसी तरह उंगली पे लेके चेक करते रहना है। जब चिपचिपी सी लगने लगे तब हमारी चाशनी बनके तैयार हो जाएगी। अभी हमें नहीं बनी है इसलिए थोड़ा और पकाना है। देखिए अब हम चेक करते हैं कि हमारी चाशनी बनी है कि नहीं। देखिए इसी तरह उंगली पे लेके आपको इसे चेक करना है। चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार है बनके। गैस को कर देते हैं बंद और वापस गैस पे जो हमने भून के suji रखी थी वो रखी है, उसमें गरम करके और जो हमने चाशनी बनाई है वो ऐड करनी है। देखिए है ना बिल्कुल आसान तरीका। इसी तरह से अगर आप milk cake बनाएंगे तो बहुत ही टेस्टी और दानेदार सोफ्ट milk cake बनके तैयार होगा। देखिए चाशनी ऐड करने के बाद में इसे अच्छे से इस तरह से मिक्स करते हुए हमें अच्छे से पकाना है तीन से चार मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पे। देखिए इसी तरह suji को अच्छे से मिक्स करते हुए हमें लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे पकाते रहना है। तब तक फ्रेंड्स आप हमारे चैनल पे नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि नए वीडियो के नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए suji को हमें तब तक पकाना है जब तक इसमें जाली जैसा दिखाई ना दे। देखिए कलर भी धीरे धीरे चेंज होने लगा है और जाली suji में जाली पड़ने लग गई है। इसका मतलब milk cake के लिए suji अच्छे से पक के तैयार है। अब हमें जिसमें milk cake सेट करना है वो प्लेट में तैयार करके रख लेती हूँ। आप प्लेट में या ट्रे में किसी में भी सेट कर सकते हैं। इसमें घी लगा के इसमें चिकना करके रख दिया है। अब देखिए हमारी suji अच्छे से पक चुकी है। देखिए इसमें जाली जैसा दाना दाना सा दिख रहा है। इसी तरह हमें इसे पकाना है। ये अब अच्छे से पक के है तैयार। गैस को कर देते हैं बंद और गरम-गरम ही इसे प्लेट में ऐड करके और सेट कर देते हैं। देखिए मैंने प्लेट में ऐड कर लिया है। आप अब चम्मच से इसी तरह से अच्छे से सेट कर देना है।
देखिए सेट कर दिया है अच्छे से और 10 से 15 मिनट के लिए इसे ठंडा होने के लिए छोड़ देना है। देखिए यह 10 से 15 मिनट बाद देखिए तैयार है हमारा मिल्क केक। देख काटने से ही आपको पता चल रहा है कि कितना सॉफ्ट और दानेदार बना है, बहुत ही टेस्टी, देखते ही मुंह में पानी आ जाए। मार्केट से हम इतना महंगा मिल्क केक ला के खाते हैं, हमने एक कटोरी suji से घर में इतना टेस्टी मिल्क केक बना के तैयार किया है। आप भी ज़रूर ट्राई करना। मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए है ना, बिल्कुल दानेदार जालीदार मिल्क केक, बहुत ही सॉफ्टी। मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ, बिल्कुल मार्केट जैसा मिल्क केक है, जिसमें ना तो हमने मावा यूज किया है और ना ही मिल्क पाउडर यूज किया है। बिना मिल्क पाउडर के और बिना मावे के हमने suji से मिल्क केक बनाया है, बहुत ही टेस्टी, बिल्कुल मार्केट जैसा है ना। बिल्कुल आसान और अलग तरीके की रेसिपी, आप भी ज़रूर ट्राई करना। और मेरी रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। देखिए इसी तरह से अगर आप मिल्क केक बना के खिलाएंगे तो कोई बता भी नहीं सकता कि suji से बना हुआ मिल्क केक है। बिल्कुल दानेदार और सोफ्ट मिल्क केक बनता है। मलाई इसमें आप यूज़ करेंगे तो बिल्कुल मावे का टेस्ट आएगा, इसलिए आप मलाई और suji से मिल्क केक घर पे आसानी से झटपट बना के तैयार कर सकते हैं। किसी भी त्यौहार पे आप अगर मिल्क मिठाई ना ले पाओ तो आप घर पे झटपट suji से इस तरह से मिल्क केक बना के तैयार कीजिए। देखिए बिल्कुल दानेदार और जालीदार बिल्कुल सॉफ्ट मिल्क केक हमारा suji से बना हुआ बिना मिल्क पाउडर के और बिना मावे के तैयार है। आप ज़रूर ट्राई करना और मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताना। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।